Hello everyone, circle of education welcomes you. हम कर रहे हैं सीरीज़ figureofspeech पे, जिसमें ऑलमोस्ट 15 figureofspeech हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें। आज के इस वीडियो में हम कुछ other figureofspeech डिस्कस करेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करें, आपके क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो शुरुआत करेंगे हम paradox से। paradox एक ऐसा वर्ड है जो हमने डेली लाइफ में बहुत यूज़ करते हैं और बहुत लोगों से भी ये हमने वर्ड सुना है। तो paradox है क्या, चलिए जानते हैं। paradox एक figureofspeech है जिसमें क्या होता है, ये कम्प्लीटली कंट्राडिक्ट कर देता है सेम सेंटेंस में अपनी ही बात को। कि एक लाइन है, एक सेंटेंस है जिसका जो फर्स्ट पार्ट है वो कंट्राडिक्ट हो जाता है उसी लाइन के सेकंड पार्ट से। मतलब एक ही सेंटेंस में दो अपोजिट बातें कही जा रही हैं, एक बात दूसरे को काट दे रही है, इसी को जो है paradox बोलते हैं। Paradox is a statement which looks absurd. कि शुरू शुरू में जब हम उस लाइन को देखते हैं, उस सेंटेंस को देखते हैं, तो हमको ये वो जो है एब्सर्ड लगता है, हमको लगता है कि ये तो बेहुदा है, नॉनसेंस है, इसका तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता है। और ये क्या करता है, कॉन्ट्राडिक्ट करता है अपने ही आप को। सेंटेंस के पहले ही पार्ट को सेकंड पार्ट जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर देता है। लेकिन जब हम उसको ध्यान से देखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, तो हमको लगता है कि इस लाइन की जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ही अच्छे से की गई है, और फिर लगता है कि नहीं, ये नॉनसेंस नहीं है, इसके पीछे बहुत ही अच्छा जो है वो लॉजिक है। तो paradox का एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि ये एक इंपॉर्टेंट ट्रूथ जो है वो रिवील करता है। यानी यहाँ जो सेंटेंस होते हैं paradox में, उसको एनालाइज करने पे जो है हमको पता चलता है कि ये बात जो है सच है। अब बहुत से लोग जो होते हैं वो paradox, epigram और ऑक्सीमोरॉन में जो है वो कंफ्यूज होते हैं। तो देखो, ऑक्सीमोरॉन में क्या था, टू अपोजिट वर्ड जो है वो एक साथ यूज़ हो रहे थे, अपोजिट वर्ड यूज़ हो रहे थे एक साथ। लेकिन paradox में क्या है कि सेंटेंस ही जो है वो ऐसा यूज़ होगा कि फर्स्ट पार्ट अलग होगा, सेकंड जो है उसको काट रहा होगा। साथ ही साथ ये क्या है, एक ट्रुथ जो है रिवील करेगा, सेकंड पार्ट जो है वो फर्स्ट पार्ट को कॉन्ट्राडिक्ट करेगा। ये जितने भी figureofspeech हैं जो कि अपोजिट पे बेस्ड करती हैं, इनमें बहुत कंफ्यूज होते हैं और बहुत गलतियां कर देते हैं। तो छोटे-छोटे जो इसमें डिफरेंसेस हैं, छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट, वो आपको माइंड में रखना है, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। तो ऑक्सीमोरॉन में दो अपोजिट वर्ड एक साथ यूज़ हो रहे थे, paradox में क्या है कि पूरा जो फ्रेज है, जो सेंटेंस है, वही जो है डिफरेंस हमें देखने को मिलेगा। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे paradox को लेके।
वॉर is peace, कि युद्ध ही क्या है, शांति है। अब ये पढ़ते ही हमको लग रहा है कि क्या नॉनसेंस बात है, अगर लड़ाई होगी तो फिर शांति कैसे होगी। लेकिन जब हम इस सेंटेंस को एनालाइज करेंगे तो हम देखेंगे कि हाँ, कई बार लड़ाई ही जो है वो एक समाधान होती है शांति स्थापित करने के लिए। और कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। इग्नोरेंस is strength, कि कोई चीज़ को जब हम इग्नोर करना सीख जाते हैं तो हम क्या है, ताकतवर हो जाते हैं। फ्रीडम is slavery, अब ये देखो ये लाइन ही अपने आप में बहुत ज़्यादा नॉनसेंस लग रही है, एब्सर्ड लग रही है कि फ्रीडम स्लेवरी कैसे हो सकती है। लेकिन कई मायनों में हमें देखने को मिलता है कि स्वतंत्रता जो है एक तरीके से वो गुलामी बन के रह गई है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Child is the father of man. अब चाइल्ड कैसे फादर हो सकता है मैन का, लेकिन इसके पीछे का लॉजिक ये होता है कि हम जो है कुछ चीज़ें बच्चों से सीखते हैं और बच्चे के साथ ही जो है एक मैन जो है वो फादर बनता है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Stone walls do not a prison make, कि जो पत्थर की दीवारें होती हैं ये प्रिजन नहीं बनाती हैं। Nor iron bars a cage, और ना ही जो ये लोहे की तार जो होती है, जो सरिया होती है, ना ही वो एक पिंजरा बनाती हैं। अब ये बात पढ़ के भी हमको जाहिर सा है कि ये लग रहा है कि ये बात तो गलत है, ऐसा कैसे हो सकता है कि जेल जो होती है वो तो पत्थर की दीवारों से ही बनती है और जो पिंजरा होता है वो लोहे के सरियों से, तारों से ही बनता है। लेकिन इसके पीछे का अगर फिलोसफिकल थॉट देखेंगे तो हमको समझ आएगा कि कई बार जो प्रिजन है, जो जेल है, जो कैद है, वो एक्चुअल जेल नहीं होती है। कुछ लोग अपने घर में भी जो है वो जेल जैसा महसूस करते हैं, तो ये उनके लिए है। और केज भी, पिंजरा भी जो है हमेशा वो लोहे का नहीं होता है। कई बार हमारे सर्कमस्टेंसेस या हमारा घर या हमारी सिचुएशन जो है वो हमारे लिए पिंजरा बन के रह जाती है। चलिए और एग्जाम्पल देख लेते हैं। There is no one so poor as wealthy miser, कि कि वो गरीब भी जो है इतना गरीब नहीं होता है जितना एक अमीर कंजूस इंसान होता है। ये एक बहुत ही फेमस लाइन देख लेते हैं। This is the beginning of the end, अंत ही आरंभ है जो है हम यहाँ से समझ सकते हैं। कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। डेथ दाउ शैल डाई, कि डेथ तुमको जो है मर जाना चाहिए। और एग्जाम्पल देख लेते हैं। The paths of glory lead but to the grave. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Here are the rules, ignore all rules. अब ये देखो लाइन ही अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है कि यहाँ पे जो है ये रूल्स हैं सारे, और रूल क्या है कि सारे रूल्स को इग्नोर कर दो। तो उम्मीद है आपको paradox बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट figureofspeech देख लेते हैं हम। epigram, ये भी डिफरेंस पे बेस्ड है।
तो epigram क्या है? An epigram is a brief saying, मतलब कम शब्दों में ही बहुत बड़ी बात कह देना, सार गर्भित बात कह देना। It ends in witty turns of thought. तो यहाँ जब सेंटेंस ख़त्म होता है तो एक विटी टर्न के साथ ख़त्म होता है और लैंग्वेज के अंदर जो है हमें कंट्राडिक्शन देखने को मिलेगा। और जब हम उस लाइन को, सेंटेंस को पढ़ेंगे तो एकदम से जो रीडर होगा वो शॉक में चला जाएगा कि नहीं, ऐसा तो हो नहीं सकता है, ये क्या है, एक इम्पॉसिबल बात है। और कभी-कभी सेंटेंस में हमें देखने को मिलता है कि ज़रूरी नहीं है कि जो भी बात कही है वो हमेशा सच ही हो, लॉजिकल हो सकती है, फिलोसॉफिकली वो ठीक हो सकती है, लेकिन वो सच हो ऐसा ज़रूरी हर बार नहीं होता है। तो epigram में हमको क्या देखने को मिलेगा? एक कॉन्ट्राडिक्शन देखने को मिलेगा लैंग्वेज में, हमें एक डीपर मीनिंग देखने को मिलेगी, स्टेटमेंट में जो भी है कॉन्ट्राडिक्शन देखने को मिलेगा। और जब उस सेंटेंस को हम पढ़ेंगे, रीडर पढ़ेगा तो उसको वो इम्पॉसिबल लगेगा और एक पल के लिए क्या है वो शॉक में चला जाएगा कि ये क्या बात हुई, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, ये इम्पॉसिबल है। चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। Vision is the art of seeing things invisible, कि विजन क्या है, एक ऐसा आर्ट है देखने का जो कि इनविजिबल चीज़ें भी देख सकता है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, the child is the father of man. ये एग्जाम्पल जो है ये दोनों figureofspeech में आया हुआ था एक बार एग्जाम में, इसलिए मैंने इसको दो जगह यूज़ किया है, लेकिन ऑप्शन में आपके एक ही रखा जाएगा, इसलिए जो है यहाँ पे भी इसको मैंने एज ए एग्जाम्पल यूज़ किया है। इसको और इजी लैंग्वेज में अगर मैं समझाऊं तो हमने कई सीरियल्स में या ड्रामा में ये कहते सुना होगा जहाँ पे लोग बोलते हैं कि मैं अपने घर में सेफ नहीं हूँ, मुझे मेरे घर वालों से बचा लो। तो ये किसका एग्जाम्पल है? epigram का है कि लोग जो हैं वो अपने घर में ही सबसे ज़्यादा सेफ फील करते हैं, लेकिन अभी वो बोल रहे हैं कि वो अपने घर में ही सबसे ज़्यादा अनसेफ हैं। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि तुम्हारे जैसा दोस्त हो तो फिर दुश्मन की क्या ज़रूरत है। तो ये भी किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? epigram का हो जाएगा। एक बहुत ही फेमस लाइन थी जूलियस सीजर में भी, अगर आपने वीडियो देखी है तो आपको याद होगी, जहाँ पे जूलियस सीजर की जो वाइफ होती है कैल्पुर्निया, वो बार-बार उसको रोकती है बाहर जाने से। उस वक्त जूलियस सीजर बोलता है कि कोवर्ट जो होते हैं, coward dies many times before their death, कि अपनी मौत से पहले जो कोवर्ट लोग होते हैं, जो डरपोक लोग होते हैं, वो बहुत बार मर चुके होते हैं। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है? epigram का। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये दो एग्जाम्पल एग्जाम में आए हुए हैं। The more haste the less speed, कि जितनी जल्दी में हम होते हैं उतना ही क्या है हमारी स्पीड कम हो जाती है। कई बार होता है कि हम जल्दी की चीज़ें में, जल्दी के चक्कर में चीज़ें ख़राब कर देते हैं और जो है देरी हो जाती है। बॉयज़ will be boys भी जो है एग्जाम्पल है epigram का है। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, art lies in the concealing art. Next example है in the midst of life we are in death, कि अपने जीवन के मध्य में हम क्या हैं, सब लोग डेथ में हैं।
उम्मीद है आपको epigram भी बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, sorry next figure of speech देख लेते हैं, वो है antithesis. ये भी जो है डिफरेंस पे ही बेस्ड है, तो काफ़ी सिमिलैरिटी हमको जो है paradox और epigram में देखने को मिलती है और ऑक्सीमोरन और antithesis में देखने को मिलेगी। तो antithesis और आपको ऑक्सीमोरन में जो है वो कंफ्यूज नहीं होना है। antithesis में क्या होता है, the juxtaposition of opposing और कॉन्ट्रास्टिंग आइडिया इन अ सेंटेंस। एक ही सेंटेंस में दो अपोजिंग आइडिया होंगे जो एक दूसरे को कॉन्ट्रास्ट कर रहे होंगे, और जो क्लाउज होंगे उनमें जो है हमें अपोजिट आइडिया देखने को मिलेगा। antithesis में चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। अब ये चीज़ें तो हमको ऑक्सीमोरन में देखने को भी मिल रही थी, लेकिन ऑक्सीमोरन में क्या था, दो अपोजिट चीज़ें आइडिया जो है वो एक साथ रखी गई थी, उनका आपस में कोई भी बैलेंस नहीं बन रहा था। लेकिन antithesis और ऑक्सीमोरन का जो मेजर डिफरेंस है वो यही है कि antithesis में जो डिफरेंट आइडियाज़, जो थॉट्स रखे जाते हैं, जो वर्ड रखे जाते हैं, वो सेंटेंस में जो है एक बैलेंस क्रिएट करते हैं। यही एक डिफरेंस है antithesis और ऑक्सीमोरन में। चलिए antithesis के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। अब इसका एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल देख लेते हैं जो कि एग्जाम में भी आया हुआ है। To err is human, to forgive divine, कि गलती करना क्या है, इंसान का काम है, और माफ़ करना जो है एक डिवाइन है, एक भगवान का काम है। तो ऑक्सीमोरन में ज़्यादातर क्या होता है कि दो अपोजिट वर्ड एक साथ ही रखे दिए जाते हैं, जैसे एर और फॉरगिव एक साथ हो सकता है, लेकिन antithesis में ऐसा नहीं है। अगर दो अपोजिट वर्ड यूज हुए हैं तो वो कंप्लीट सेंटेंस के साथ हुए हैं और एक परफेक्ट जो है बैलेंस क्रिएट कर रहे हैं, और जो है यहाँ पे सेंस भी कम्प्लीटली बनता है बातों का। नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, give every man thy ear but few thy voice, कि अपने कान जो है वो सबको दो, यानी जो भी कोई कुछ कह रहा है सब कुछ सुन लो, लेकिन सबसे अपने मन की मत बोलो। नेक्स्ट देख लेते हैं, speech is silver but silence is golden, कि बोलना क्या है, सिल्वर है, लेकिन साइलेंस क्या है, गोल्ड है, सोना है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, जूलियस सीजर से ही लिया गया है, इंपॉर्टेंट है। Not that I love Caesar less, ऐसा नहीं है कि मैं सीजर को कम प्यार करता था, but that I loved Rome more, लेकिन मैं रोम से ज़्यादा प्यार करता था और इसीलिए मैंने सीजर को मार दिया। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस, कि मैन जो है वो बनाता है और भगवान जो है वो विनाश कर देते हैं। United we stand divided we fall, कि जब हम यूनाइटेड रहते हैं तब हम स्टैंड करते हैं, एक साथ रहते हैं, लेकिन जैसे हम डिवाइड होते हैं हम क्या है, गिर जाते हैं, बिखर जाते हैं। तो ऑक्सीमोरन में और antithesis में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है। और इसी के साथ जो है आज की इस वीडियो को हम कंप्लीट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, नोट्स समझ आए तो वीडियो को लाइक करें। आपके क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में रखें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.